हाय गायस, आज मैं I Am Not A Robot के फोर्थ पार्ट को एक्सप्लेन करने जा रही हूँ। अगर आपने पहले के पार्ट नहीं देखा है तो आई बटन पर क्लिक करके या फिर डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके देख सकते हैं। अब आगे देखते हैं कि कहता है कि मैं इस रोबोट को एक खतरनाक हथियार के रूप में इस्तेमाल करूंगा और वो उसे खरीद लेता है। दरअसल मार्टिन ने हॉर्न की टीम से ये रोबोट बनाने को कहा। अब मिन क्यू आता है और एजी तीन के बारे में पूछता है, लेकिन हॉर्न का कहना है कि मार्टिन एक खतरनाक अपराधी उसे ले गया है। मार्टिन एक विशाल ताबूत में एजी तीन के साथ जाने के लिए तैयार था, लेकिन जब उसने उसे खोला तो रोबोट वहां नहीं था। दूसरी ओर हम अजी तीन रोबोट को शहर में घूमते हुए देखते हैं। उसके पास कोई यादें नहीं हैं और वह अपने बारे में कुछ भी नहीं जानती। मिन क्यू भी घर लौटाता है और एक छोटा सा प्यारा रोबोट हाय कहता है। वह देखता है कि जिया और हॉर्न की टीम उसकी रसोई में खाना बना रही है। जिया उसे बताती है कि वह जा रही है, लेकिन ये सुनकर मिन क्यू उदास हो जाता है और बहाना बनाने लगता है कि मौसम ठीक नहीं है, इसलिए उन्हें यहीं रहना चाहिए। अजी तीन में उन वीडियो को देखते हुए दिखाया गया है जो उसमें सहेजे गए थे। मार्टिन का एक वीडियो जिसमें वो कहता है कि वो उसे एक खतरनाक हथियार के रूप में इस्तेमाल करेगा। वो हॉर्न की टीम का वीडियो भी देखता है, इसलिए उन्हें जिसमें वे सभी कहते हैं कि आप एक मिलनसार रोबोट हैं और रहेंगे, इंसानों से दोस्ती करें। एजी तीन मार्टिन के वीडियो को हटा देता है और हॉर्न के वीडियो को रखता है, जिसका मतलब है कि उसने अपने मन में इंसानों से दोस्ती कर ली है। अगले दृश्य में हम मिन क्यू को मैडम एक्स से मिलते हुए देखते हैं। वो वही महिला है जिसने बचपन में मिन क्यू के लिए एक नोट लिखा था, किसी भी कागजात पर हस्ताक्षर न करें, और वो हर समय उसकी मदद करती थी। वो उसे बताती है कि मार्टिन एक खतरनाक आदमी है, अगर हम उसे पकड़ ले तो कई लोगों को फायदा होगा। एक आदमी के पास उसके खिलाफ सबूत हैं। इसके बाद मिन क्यू उस आदमी से मिलने जाता है और उससे सबूत मांगता है, लेकिन वह आदमी डरा हुआ था और मिन क्यू कहता है, देखो हमारी पुलिस टीम तुम्हारी रक्षा करेगी, इसलिए तुम्हें डरने की जरूरत नहीं है। अब वह आदमी मिन क्यू को मार्टिन के खिलाफ सबूत देने के लिए तैयार था। मिन क्यू ने सबूत पुलिस को भेज दिए। जिया मिन क्यू को ऐसी जगह भी ले जाती है जहां अजी तीन खरीदने के लिए एक बड़ी डील चल रही थी, लेकिन वहां पहुंचकर मिन क्यू को पता चला कि अजी तीन रोबोट गायब है। मार्टिन इसलिए भी चिंतित था क्योंकि अजी तीन में उसकी रिकॉर्डिंग थी और उसे डर था कि अगर पुलिस को इसका पता चल गया तो वह पकड़ा जाएगा। हम अजी तीन को सड़कों पर घूमते हुए देखते हैं जो उसके बारे में कुछ भी नहीं जानती है और सड़क पर एक भिखारी के पास बैठती है। फिर वो उसका पता पूछती है, लेकिन हर कोई उसे ढूंढ रहा था। जिया और मिन क्यू उसे सड़कों पर ढूंढ रहे थे जब हॉर्न की टीम सीसीटीवी कैमरों की जांच कर रही थी, लेकिन जल्द ही मार्टिन के साथियों को एजी तीन की लोकेशन का पता चल गया। अब दो अजनबी उसके सामने आते हैं और कहते हैं, हम आपके रिश्तेदार हैं, अजी तीन रोबोट उनकी कार में बैठती है। इसी बीच पुलिस आती है और मार्टिन और उसके साथियों को गिरफ्तार कर लेती है। हॉर्न की टीम एजी तीन को वापस अपनी लैब में ले जाते हैं। वे सभी खुश थे कि उन्हें अजी तीन मिल गई है और उन्होंने उसे गलत हाथों में नहीं जाने दिया। जिया और मिन क्यू खुश थे और हॉर्न की टीम के साथ खाना खा रहे थे और अजी तीन के वीडियो देख रहे थे। जब वह बाहर इंसानों से मिली, अजी तीन ने अच्छा काम किया है। हॉर्न का कहना है कि मैं उसका चेहरा बदलने जा रहा हूँ। उस रात वे सभी उसे एक साथ अलविदा कहते हैं। मिन क्यू भी मीडिया के सामने अपने बारे में सब कुछ बताते हैं कि उन्हें इंसानों से एलर्जी है, लेकिन समय के साथ सब ठीक हो रहा है। वो उन लोगों को धन्यवाद देता है जिन्होंने उसे अच्छा बनाया, यानी जिया और हॉर्न की टीम। इसके अलावा उनका कहना है कि वो एक रोबोट पर काफ़ी पैसे खर्च करेंगे। ये बताते हुए उनके मार्केट शेयर तेजी से ऊपर चढ़ते हैं। अपने जीवन में सही निर्णय लेते हुए खुश और संतुष्ट दिख रहे थे। वह जिया को फ़ोन करता है और उसे डिनर पर मिलने के लिए कहता है। वह जिया से कहता है कि उसका भाई अभी भी उसके साथ नौकरी नहीं करना चाहता है और वह इस्तीफा देने के लिए तैयार हैं। अब जिया अपने भाई से मिलती है और उसकी पत्नी के सामने इस बारे में बात करती है। इस पर उनकी पत्नी ने उन्हें इस्तीफा देने से मना किया। अगली सुबह जिया का भाई मिन क्यू के पास जाता है और माफ़ी मांगता है। उन्होंने अपना इस्तीफा वापस ले लिया है। अब इसके बाद की कहानी कुछ समय आगे दिखाया गया है जब होंग लॉन्च करने वाला था नया अल रोबोट। दूसरी ओर जिया का भाई भी मिन क्यू की कंपनी में मैनेजर बन जाता है। जिया को ग्राहकों को अपनी कंपनी के लैंप दिखाते हुए दिखाया गया है और थोड़ी देर बाद उसे मिन क्यू से मिलने जाना है। हॉन की टीम और जिया का परिवार पहले से ही वहां मौजूद था। वो उसके घर आती है और एक कार उसके घर के बाहर रुकती है जिसमें से एक सैनिक निकलता है। वह कोई और नहीं बल्कि मिन क्यू था जो एक सैनिक बन गया है। जिया करीब आती है लेकिन फिसल जाती है और मिन क्यू उसे संभालता है। वो उसे घूर रहा था। इसका मतलब है कि वे अपने जीवन में बहुत आगे बढ़ चुके हैं। मिन क्यू की बीमारी भी ठीक हो गई। इस खूबसूरत पल के बाद उन्हें मिन क्यू के घर की ओर जाते हुए दिखाया गया है जहां हर कोई उनका इंतजार कर रहा था और स्टोरी यही खत्म हो जाती है।